Welcome back guys, this is Umar Tazkeer. Email marketing के पॉइंट ऑफ व्यू से एक और बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट को समझने वाले हैं हम लोग, which is basically IP warming, या इसी को हम लोग बोलते हैं Email Warming. अब इसका मतलब क्या है, देखिए डोमेन क्रेडिबिलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से डोमेन ऑथेंटिकेशन को हम लोगों ने देखा, दो डिफरेंट डिफरेंट टूल्स के अंदर किस तरीके से आप कर सकते हैं, जिसकी मदद से जो डोमेन लेवल पर स्पैम होने की प्रोबेबिलिटी है वो बहुत कम हो जाती है, ईमेल्स की जो आपकी डिलीवरेबिलिटी है वो इंक्रीज हो जाती है। फिर ये IP warming और Email Warming का क्या मतलब है, ये क्या प्रोसेस है। देखिए होता क्या है कि एक जब आप नया डोमेन लेते हैं, जैसे मैंने पिछले वीडियो में बात करी थी कि आपके पास कोई डोमेन है Umar Tazkeer डॉट कॉम और आपने उस पर एक ईमेल बनाई info at the rate Umar Tazkeer dot com और उस ईमेल से जो है वो आप ईमेल्स अपने फायर करना चाह रहे हैं, बट वो जो डोमेन है आपका Umar Tazkeer डॉट कॉम, अगर वो नया डोमेन है तो वो वार्म नहीं है। अभी भी बहुत ज्यादा चांसेस हैं कि उससे अगर आप ईमेल शूट करते हैं तो वो प्रमोशन में लैंड करें या फिर वो स्पैम में लैंड कर जाएं, बशर्ते आपने बहुत सारी चीजें जो है वो सेटअप करी है, S P F, D K I M, D mark, ये सारी चीजें सेटअप करने के बाद भी देयर आर चांसेस कि आपकी जो ईमेल्स हैं वो स्पैम में जो है वो जाए और उनकी जो डिलीवरेबिलिटी है वो बहुत अच्छी ना हो। अब तो इस चीज को बेसिकली कैटर करते हैं हम लोग Email Warming के थ्रू। Email Warming का मतलब यह है कि हम धीरे धीरे जो है वो ईमेल्स को सेंड करेंगे और एक कन्वर्जेशन जो है वो स्टार्ट करेंगे। देखिए ईमेल सर्वर के कॉन्सेप्ट को आप इस तरीके से समझें कि जो आपका ईमेल सर्वर है, अगर आप मेलचिम्प को यूज कर रहे हैं या आप एक्टिव कैंपेन को यूज कर रहे हैं तो आप एक्टिव कैंपेन और मेलचिम्प के ईमेल सर्वर्स को यूज कर रहे हैं, पर जो रेसिपिएंट्स हैं जिनको आप ईमेल्स शूट करेंगे, ज्यादातर केसेस में जो उनका ईमेल सर्वर होता है वो जीमेल होता है। तो किस तरीके से जीमेल को लगेगा कि ये भैया जो Umar Tazkeer डॉट कॉम से और मेलचिम्प से जो ये मेल शूट हो रहा है ये जेन्युइन है, तो उसके लिए ना जीमेल को ये विश्वास एक तरीके से आपको दिखाना पड़ता है कि देखो भैया हम पहले से ना बड़े सारे ईमेल जो है वो सेंड रिसीव करते हुए आए हैं और उनमें जो है ना वो एक कन्वर्सेशन हुआ है। कन्वर्सेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट और इसी चीज को Email Warming कहते हैं। मतलब जैसे मैं आपको एक ईमेल भेजूं और आप उसका कुछ रिप्लाई करें, मैं किसी दूसरे को ईमेल भेजूं उसका एक रिप्लाई आए, फिर मैं ईमेल भेजता हूं फिर रिप्लाई आता है, तो इस तरीके से जो थ्रेड्स बनते हैं, इस तरीके से जो कम्युनिकेशन होता है, this is basically email warming. और ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है ईमेल मार्केटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से। अगर आपको कोल्ड ईमेलिंग करनी है तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर आपके पास ऑलरेडी अपनी लिस्ट है भी, फिर भी अगर आपका डोमेन नया है, राइट, Umar Tazkeer डॉट कॉम ये बिल्कुल नया है, तो फिर डेफिनेटली आपको जो है वो Email Warming करनी पड़ेगी। देखिए आप कभी भी ना एक पुराने डोमेन के साथ कॉम्पीट नहीं कर पाएंगे ईमेल मार्केटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से, उसकी अथॉरिटी अलग होती है क्योंकि वो बहुत सारे ईमेल्स को शूट कर चुका होता है। फाइन, सो Email Warming का जो बेसिक टेक्निकल कॉन्सेप्ट है आई बिलीव वो समझ में आ गया होगा। इसका मतलब क्या है, राइट, अपनी जो एक तरीके से इमेज है वो ईमेल सर्वर्स की नजर में बेहतर करना, that is basically email warming. तो यहां पर अगर मैं आपको दिखाऊं तो यहां पर आप देखें इससे होता क्या है, it can improve your email deliverability directly, it can influence your cold email too, right.
अब Email Warming कैसे होती है, देखिए टूल्स के थ्रू भी होती है और मैनुअल भी होती है। मैनुअल थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड तरीका है, शुरुआत में तो आप कर पाएंगे, बट बाद में जहां पर आपको थोड़े से ज्यादा ईमेल्स फायर करने होते हैं, ईमेल्स वार्म अप करने के पॉइंट ऑफ व्यू से, वहां फिर मैनुअल काम हो नहीं पाता और थोड़ी सी समस्या जो है वो होती है। तो बहुत सारे आज के टाइम में मार्केट में Email Warming अप के टूल्स अवेलेबल हैं। एक बहुत ही फेमस टूल है जिसको आप देख सकते हैं, विच इज बेसिकली वार्मली। अब ये क्या करते हैं, ये टूल्स होते हैं एक तरीके से, और ये टूल्स ऑटोमेटिकली आप समझें कि आपका जो मेल सर्वर है उससे ऑथराइज हो जाते हैं और उसके थ्रू ऑटोमेटिकली कुछ मेल्स भेजते हैं। और जिस तरीके से आपकी ईमेल के साथ एसोसिएटेड होते हैं उसी तरीके से दूसरे लोगों की ईमेल्स के साथ भी एसोसिएटेड होते हैं। तो उस पर वो मेल भेजते हैं, फिर वहां से वो ऑटोमेटिक तरीके से जो एक रिप्लाई है वो आता है। इसी तरीके से ये Email Warming को करते हैं। तो you have to give the consent basically, right. So यहां पर अगर आप देखेंगे तो आप देख सकते हैं यहां पर auto all in one tool for email deliverability to make your email channel reliable. तो यहां पर लिखा हुआ है domains and IPs are prepared for email outreach campaigns, guaranteeing the highest email deliverability by utilising state of art AI driven automatic process. तो अगर आप प्रॉपर देखेंगे तो आपको यही सारी चीजें इसमें दिखाई देंगी जो मैंने आपको बताया। थिंग्स कैन बी ऑटोमेटेड कि कितने ईमेल सेंड हुए हैं, कितने ईमेल्स रिसीव हुए हैं, मेल बॉक्स का जो टेम्परेचर है वो क्या है। तो ये सारी चीजें जैसे यहां पर देख रहे हैं स्टार्टिंग में क्या हो रहा है, कुछ स्पैम में जा रहे हैं, ठीक है, डिलीवरेबिलिटी 99% है, बट जैसे जैसे जो आप देखेंगे कम्युनिकेशन जो है वो इंक्रीज होता जाता है, वैसे वैसे जो डिलीवरेबिलिटी है वो भी इंप्रूव होती जाती है। तो ये अपने आप से सारी चीजों को जो है वो मैनेज करता है। बहुत ही फेमस जो टूल है वो है ये, ठीक है। अब देखो, the messages you send will automatically be opened, marked as important and moved out of the spam folder to dramatically increase your reputation as a sender. मतलब आपने जैसे फॉर एग्जांपल किसी को मेल भेजे और वो मेल अगर स्पैम में चले गए तो वो ऑटोमेटिकली उसको वहां से निकालता है और उसको एक तरीके से इंपॉर्टेंट मार्क करता है और इंपॉर्टेंट मार्क करने के बाद इनबॉक्स में सेटअप करता है। अब ये चीजें अगर हो रही होती हैं तो मेल सर्वर को यार लगता है कि this is an important mail, right. तो फिर अगली बार वो इसको स्पैम में कंसीडर नहीं करे। तो धीरे धीरे आपकी जो ईमेल डिलीवरेबिलिटी है वो इंप्रूव होती रहती है, आपकी जो डोमेन है उसकी अथॉरिटी भी इंप्रूव होती रहती है। तो इस टाइप के बहुत सारे जो टूल्स हैं वो आज के टाइम में मार्केट में अवेलेबल हैं, आप देख सकते हो उनको। बहुत सारे अलग अलग टूल्स हैं, ये बहुत ही फेमस टूल है, मैंने इसलिए आपको इसका एग्जांपल दिया है। तो इस टूल की Website पर जाकर आप इससे रिलेटेड और ज्यादा जो इन्फॉर्मेशन है वो ले सकते हैं। दूसरा तरीका मैंने क्या बताया, ये तो ऑटोमेटेड तरीका है। अब ऑटोमेटेड तरीका है तो पेड भी होगा, प्राइसिंग वगैरह जाकर आप देख सकते हैं कि इनकी प्राइसिंग जो है वो कितनी होगी। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो कस्टमाइज प्लान भी है इनका, और अगर आप दो लाख से ज्यादा ईमेल जो है वो भेजते हैं तो फिर इतनी जो इनकी कॉस्ट है वो है। कम वाला भी अगर आप दस हजार ईमेल्स पर मंथ भेज रहे हैं तो इतना है। तो एक बार के लिए कॉस्ट तो ठीक ठाक है, बट अगर आप स्टार्टर प्लान के साथ भी स्टार्ट करते हैं तो भी जो है वो आपको अप्रोक्सीमेटली फिफ्टी डॉलर्स पर मेल बॉक्स जो है वो देना पड़ सकता है। अब अगर हम लोग यहां पर आ जाएं, जो मैं मैनुअल तरीके की आपसे बात कर रहा था, अब मैनुअल तरीका में क्या तरीका है कि भाई आप कोई आपके इष्ट मित्र की ईमेल लिस्ट हो वो ले लें आप, आपके जो नोन में हो ईमेल्स उनको आप मैसेजेस करें। अब क्या एक्सपेक्ट करना है वहां से कि भाई रिटर्न आना जरूरी है, रिप्लाईज आना जरूरी है। अगर रिप्लाई नहीं आएगा तो फिर वो मेल सर्वर को नहीं लगेगा कि ये जेन्युइन चीज है, मतलब कन्वर्सेशन जो है वो ईमेल के ऊपर इनिशिएट होनी चाहिए। तो शुरुआत में आप क्या कर सकते हैं, पहले हफ्ते या पहले दस दिन आप एक से दस ईमेल्स डेली भेज सकते हैं और वहां से जो रिप्लाईज है वो एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो शुरुआत में जब आप कम मेल्स भेज रहे हैं तो उस पर्टिकुलर सिनेरियो में जो आपका रिप्लाई का परसेंटेज है ना वो ज्यादा होना चाहिए। अब पता चला दस में से एक ही ने रिप्लाई किया, कोशिश करो दस में से आठ नौ लोग जो है वो रिप्लाई कर दें। उसके बाद दस दिन तक आपने किया, फिर धीरे धीरे आप क्या करें, अपने जो number of emails per day हैं उनको बढ़ाएं। जैसे बीस से पैंतीस ईमेल्स पर डे भेजने लगे पंद्रह दिन अठारह दिन के बाद, फिर पैंतीस से अस्सी ईमेल्स के बीच में पर डे भेजने लगे। अब यहाँ चैलेंज शुरू होने लगता है, मतलब एक महीने के बाद चल, क्योंकि पैंतीस से अस्सी ईमेल्स एक दिन में भेजना और उसके बाद वहां से रिप्लाई जो आए उसको फिर एक तरीके से कन्वर्सेशन की तरीके से इनिशिएट करना, ये एक चैलेंजिंग काम हो जाता है। बस this is the only reason कि लोग उस टाइप के टूल्स की तरफ चले जाते हैं जो सारी चीजों को ऑटोमेटिकली मैनेज कर देते हैं। फिर नेक्स्ट फेज में आप क्या कर सकते हैं, एट्टी प्लस ईमेल, सौ ईमेल्स, एक सौ बीस ईमेल जो है वो पर डे सेंड कर सकते हैं। अब जब सौ डेढ़ सौ ईमेल्स पर डे अगर आप सेंड करें तो वहां पर जरूरी नहीं कि रिप्लाई रेट आपका सेवेंटी परसेंट एट्टी परसेंट हो। वहां पर अगर आपको रिप्लाई रेट पच्चीस परसेंट तीस परसेंट में मिल रहा है तो भी आपके जो ईमेल्स हैं वो प्रॉपरली जो है वो वार्म अप हो जाते हैं। मैं ईमेल्स की जब बात करूं इसका मतलब ये हो रहा है कि आप किस डोमेन से किस ईमेल से सेंड करें। जैसे info at the rate Umar Tazkeer dot com से अगर आप सेंड करें तो मैं बेसिकली उस ईमेल की बात कर रहा हूं। तो आई बिलीव ये चीज अभी आपको समझ में आई होगी। बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है और इन टूल्स को थोड़ा सा एक्सप्लोर करिए अपने आप से, Website पे जाइए। अच्छा, मैंने पहले ही बताया जितने भी टूल्स होते हैं ना इनका कोई ना कोई यूट्यूब चैनल भी जरूर होता है। इनके ब्लॉग पे जाइए, इनके ब्लॉग पे अगर आप जाएंगे तो वहां पर भी बहुत सारी इंफॉर्मेशन आपको जो है वो देखने को मिलेगी, राइट। सो ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है ईमेल के पॉइंट ऑफ व्यू से। बहुत सारे लोग इसकी बात नहीं करते, सीधे टूल्स आपको बताना शुरू कर देते हैं, बट दिस इज समथिंग जो अगर आपको बहुत ही एग्रेसिव तरीके से ईमेल मार्केटिंग करनी है, स्ट्रैटेजिक लेवल पर ईमेल मार्केटिंग करनी है, तो ये सारी चीजों के कॉन्सेप्ट्स आपको क्लियर होने चाहिए। आशा करता हूं वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक जरूर करें। पहली बार चैनल पर आए तो सब्सक्राइब करके जाएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.